तो दोस्तों कैसे आप सुब लोग बहुत बहुत स्वागत है हमारे शेन गॉट टेक्निकल तो सिखाना मेरे काम सीखना आपका सीधे टॉपिक पर आ जाते हैं वाइश टॉपिक जो आपने देखा है थमनेल पर बिल्कुल सही है कि आप गुड मॉनिंग टैग के लावा भी को यह ऐसा टैग है जिसमें आप अपनी वीडियो को वारियल कर सकते हैं या फिर गुड मॉनिंग टैग ही एक ऐसा टैग है जिसमें आप अपने वीडियो को अच्छी रैंक करा सकते हैं जिसमें आपकी वीज अच्छी आ सकते हैं कॉमेंट्स अच्छी आ सकते हैं यह सारा का स प्रफारा section जो है good morning tech का वो कितने लोगों पर निरभर करता है और किस category पर निरभर करता है यह सबसे important चीज है तो थोड़ा साच के इस topic में थोड़ी सी अच्छी सी प्रकाश टालेंगे और समझेंगे इस topic को कि actually आप good morning tech का जो use करते हो बहुत से लोग ऐसे हैं जो 98% good morning tech का use क बड़ते हैं तो वो अच्छा है या बुरा ये अच्छा है तो किन लोगे लिये वो बुरा है ठीक है पर आपको करना क्या है भाई सबसे पहले टौपिक शुरू कर लेते हैं लेकिन शुरू करने से कुछ थोड़ा सा भी लाब उठा पाते हो तो एक लाइक तो बनता है यार तो दोस्तो साथ में लगा देना हमारे चैनल को सब्सक्राइब और साथ में लगा नॉटिफिकेशन बैल को भी क्योंकि ऐसे ही अगर आप देखोगे शेर चैट की वीडियो या फिर ऐसे ही आप देखोगे हैलो एप की वीडियो या फिर टिक टॉक की कोई ऐसी अरनिंग की एप की वीडियो तो भाई सब्सक्राइब कर लेना चैनल को क्योंकि ऐसे मैं बहुत से टॉपिक्स पर वीडियो लाता रहता हूँ आप थोड़े से जानकरी ले लेते हैं इस टॉपिक पर तो आप जब गुड मॉनिंग टैग में अपनी वीडियो उसको डालते हो तो सबसे पहले तो आपको मैं बता दूँ गुड मॉनिंग से रिलेटिड अगर वो होती है तो ही आपकी वो रेश्यो पर जाती है तो ही लेकिन according your tag थोड़ से समझना according your contain ऐपका जो कंटेन अगर कॉमिडी का है तो वो कॉमिडी वाले tag पर जादा इंक्रीज करेगी according to good morning वाले टैग पर शुब प्रभाती good night, शुब दुपैर, इस तरह से ये जो morning के दुपैर के और शाम के जो टैग्स हैं ये special जो टैग्स हैं इन टैग्स पर वीडियो बनाओ आप पोस्ट डालो तो जादा अच्छी चलती है लेकिन उसके अकॉर्डिंग डालो तो अब यहां पर एक चोटी सी चीज और है जैसे कि मानलो आप वीडियो बनाते हो लेकिन बहुत से लोग ऐसे हैं जो पोस्ट बनाते हैं यानि कि एक इमेज ली और इस उमेज पर बहुत से लोग शायर होते हैं लिखने का शौक होता है बहुत से घजल पोस्टों की वैल्यू जादा होती है अकॉर्डिंग तो आपकी वीडियो पोस्ट है वीडियो पोस्ट जिस कैटिगरी पर जाएगी उस कैटिगरी की टैग ही उस पर हाई कराएंगे उसको उसकी व्यूज अप कराएंगे लेकिन पोस्ट जो आपके इमेज पोस्ट होते है लिखे हुए पोस्ट होते हैं वो आपके हर एक टैग में अप्रोच करती है और हर एक टैग में हाइलाइट होने की कोशिश करती है हर एक टैग में लेवल अप करती हो जिससे आपकी व्यूज आते हैं कॉमेंट्स आते हैं और उसके बितलत आपके फॉलोवर्स भी इंक्रीज होते हैं लेकिन followers ही नहीं यहाँ पर आपकी earning जो है वो भी generate होने लगती है लेकिन image से earning generate इतनी नहीं होती जितना आप मतलब समझ लो कि आपको अपने 10 image डाली लिख कर तो उससे अगर earning आपकी 100 रुपे हो रही है तो 10 video जब आप डालोगे तो उसकी earning आपकी 1000 रुपे होगी अब आप खुद अंदाद लगा लो कि कितना डिफरेंस है इन दौनों में image डाले में और वीडियो डाले में तो यहां तक आपने बात समझ लिए होगी आज की है जहूरी है अगर आप समझ पाते हो उसको अचे डंग से तो आप गुड मॉर्णिंग टैग का यूज्स करो अढरवाइिस गूप मानिंग टैग का यूज्स मत करो बहुत से लोग हैं जो गूड मानिंग यूज़ ही झाल झाल